मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले 200 ग्राम पनीर लें, आधी प्याली मटर लें, दो टमाटर काट लें, एक प्याज काट के रख लें, एक हरी मिर्च ले लें, अपनी इच्छा अनुसार और भी ले सकते हो। थोड़ी मात्रा में लहसुन और अदरक ले लीजिए, चुटकी भर हींग ले लीजिए, काजू, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग, हरी इलायची, तेज़पत्ता। कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम कीजिए। अब तेल में सारे साबुत मसाले डाल दीजिए। और अच्छे से सेक लीजिए। थोड़ी देर तक इनको हल्का हल्का सेकते रहें। अब इसमें प्याज डाल दें। इनको हल्का हल्का सेक लें। ये टमाटर डाल दें। सबसे पहले नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएँ। अब इसमें एक कप पानी डालकर थोड़ी देर पकाएँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये पक चुके हैं। इसे सारे बड़े मसाले अलग निकाल लें।
अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। इन्हें मिक्सी में पीस लें। चलिए तड़का तैयार करते हैं। तड़के के लिए एक चम्मच तेल डाल लिया है। जीरा, हींग, हरी मिर्च डालकर भून लें। तैयार किए हुए पेस्ट को इसमें डाल लें। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लें, आधी चम्मच हल्दी डाल लें, आधी चम्मच लाल मिर्च डाल दें, आधी चम्मच धनिया, पिसा हुआ धनिया डाल दें। थोड़ी मात्रा में पिसे हुए काजू डाल दें। ये देखो कि मसाला सिक चुका है, तेल छोड़ रहा है। अब इसमें एक गिलास पानी डाल दें। अब ये ग्रेवी पकने लगी है तो इसमें मटर डाल दें। अब इसे मटर पकने तक ढककर पकाएँ। अब मटर पक चुके हैं। अब इसमें पनीर के टुकड़े डाल दें। अब मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार है। वाह, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है।